पेशे नजर जो लोग जानवर लाते हैं हैदराबाद को धुर्बानी के लिए पुलीस तलंगाना पुलीस और आनिमल हजबेंटरी और ये गाउरक्षा समेती बीजेपी आरेशस के कार्पुन जो है इनको परेशान किया जाता है मुक्तलिफ खानून लगा कर इनको परेशान और ये सिल्षिला मुससिल 6 सल से किया जा रहा है एक तरफ जानवर को जब्द किया जाता है दिन से मैं इस मसल collaboration कर रहा हूँ कि पूलीस का जल्म हो रहा है हर डिस्ट्रिक में हर पूलीस टेशन में एक नया खानून लगाया जा रहा है कहीं ये बात कहीं जा रही है कि रात के लागड़ून में नाइट कर्फ्यू में आप जनवर नहीं ला सकते हैं फिर कहीं ये बात कहीं जा रही है कि तीन साल से कम उमर वाले जनवर आप नहीं ला सकते हैं कहीं एक कहा जा रहा है कि तीन साल से बड़के जनवर आप फुर्भानी के लिए ले जा सकते हैं। कहीं यह बात कहीं जा रही है कि प्रोटेकशन टु एनिमन, यहाने ज्यादा जनवरों को एक गाली पर ले जा रहे हैं। ये बात कही जा रही है तो कल जो है बड़े हैरत की बात है कि हमारे महमुद अली होम मिनिस्टर ने एक बयान दिया और डिरेक्टर जनरला पॉलिस से मीटिंग करके एक बयान दिया क्योंकि मुससिल बात अगबारत में आ रही थी और हुकुमत की तरफ से अखलियतों को जलुम किया जा रहा है खुरेशी ब्रेदरी जो जनर ला रहे हैं उनको जलुम और कुछ बच्चे आपस में पैसे डाल कर जो जनर लाके करते हैं तो मुझे महमुद अली साहब होम मिनिस्टर का बयान सुनकर बड़ी हैरत हुई आप जो है डिप्टी चीफ मिनिस्टर थे पिछले छे साल पांच साल में कभी इस मसले पर सही नुमाइंदगी नहीं किये अब आप होम मिनिस्टर है आपके खुद माते है ये जलुम हो रहा है डिपार्टमेंट में जन्वरों को जब्त किया जा रहा है गाउ कमेले को भेज़ा जा रहा है और आपके गाडियों को जब्त किया जा रहा है कोर्ट में क्रिमिनल केसे बुकिये जा रहे है खाली लास्ट कियर जो है 173 केसे बुकिये 500 से जाहिद बाहिल गिर अफ़तार किये यकीनन गाए पर पाबंदी एहम गाए नहीं काट रहे है लेकिन कल होम मिनिस्टर का जो बयान है ये मुसल्मानों को मुल्जिम खरार देने का बयान था एक मुसल्मान होम मिनिस्टर का ऐसा बयान आना हमारे लिए शर्मनाग पास है होम मिनिस्टर जो है बजाए पोलिस की निंदा करने के होम मिनिस्टर बजाए पूरे डिस्ट्रिक के सुक्रिजेंट्स को और कमिशनर्स को वार्निंग देने के उन्होंने मुसलमानों से अपील की ये कह रहे हैं कि गाय को मत काटा जाओ गाय मत काटो आप एक बयान में 17 हम जो है नहीं काटिंगे होम मिनिस्टर को शर्मानी चाहिए हो मिनिस्टर को अखलानी चाहिए कि मुसलमान कोई गाय काट रहा नहीं लेकिन होम मिनिस्टर के बयान से ऐसा हो गया कि मुसलमान जो है एक कटगरे में खड़े रहे गए हम मुल्जिम बन गए उनके बयान से हो मिनिश्टर को चाहिए कि अपने बयान को वापिस ले डिरेक्टर जनल अप पोलीस तमाम सुप्रेडेंट तमाम कमिशनर्स को यह दायत दे कि जो भी बैल आ रहा है उसको कोई भी खानून के मताबिक मत रुकिए कोई खानून ही नहीं है रोकने का क्यों रोक रहे हैं आप यह समझ में नहीं आ रहा है आपका बयान कल दिन में आया आप कल दिन में मीटिंग लिए शाम में गुलकुंडा पोलीस टेशन में गिरफतार करें कल शाम में राजिंदर नगर में बाज आफ़तार राजिंदर नगर पोलीस टेशन लिमिट्स में गावरक्षा समयती वाले आक क्या बयान दे रहे हैं कि मुसल्मानों को मश्वरा दे रहे हैं कि गाए मत काटो बोलके ये कैसा बयान दे रहे हैं आप समझ में नहीं आ रहा है मेरे को आपके बयान से ऐसा महसूस हो रहा है कि हम गाए काट रहे हैं और आपकी नसियत हो रही है आप बजाए पॉलीस को तंख आप बजाए पॉलिस को आप मश्वरा देना था कि मुसल्मानों को मत तंग करो, ताजिरों को मत तंग करो, खुरेशी वालों को मत तंग करो बलके और वगबोट चेर्मेन जो जमेतुल खुरेश के सदर भी है, मौमद सलीम साथ, कल दिन में बोले के मैं बात कर लिया हूं बोले, कल आप दिन में बात करें जनाब, रात में मुसल्मानों पे जलूब हुआ, रात में पॉलिस गिर अफ़तार कर रही, आपके नुमाइंदगी मुसल्मानों की कोई इज़त ही नहीं है, सीम के ने, तो ये जो चिफ में होम मिनिस्टर का बयान था, ये गुमराखुन बयान है, ये बयान ऐसा मैसूस हो रहा, कि मुसल्मान गाए काट रहे हैं, पॉलिस उनको रोक रही है, और होम मिनिस्टर मशोरा दे रहे हैं, कैसा बय बयान देने के, डी जी पी को आप सक्त निंदा करिए, पूरे कमिशनर्स को, पूरे स्पी स्को भुला के आप मेटिंग लीजिए, और एक रूल्स, टूस और डोंस, कि हम क्या करना चाहिए, कितने उमर का जन्वर लाना चाहिए, मेडिकल सेटिफिकेट किस से लेना आप, आपको हिम्मत नहीं है ये बात करने की आपको, आप जो आएमाइश है बयान दे देते हैं आप उठा के आपको जेहां दोस्तों हसीनों के खुस्न को दोबाला करे टूफा, टूफा हर्बल हेरोई, खुदरती जड़ी बुटियों का एक नादिर नायाब, शहकार, उन के लिए जो घने बालों के शौकीने, मर्दों खवातीन के लिए एक समुफीद, टूफा हर्बल हेरोई, हर मेडिकल स्टोर और जेनरल स्टोर पर बाअसानी दस्तिया, टूफा हर्बल हेरोई, एस एन क्यो फॉर्मेसी की नाया पेशकश, आज ही इस्तिमाल कीजिए, टूफा हर्बल हेरोई, झाल झाल